नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सबका Digital Seva Gujarat चैनल में। डिजिटल सेवा पोर्टल में लॉगिन होने के बाद ऊपर सर्च के ऑप्शन में एग्जाम लिखिए, नीचे एग्जामिनेशन फी लिखा आ रहा है, उस पर क्लिक करें। अब आप IIBF के रजिस्ट्रेशन पोर्टल में आ चुके हैं। अब आप अपना टाइटल सिलेक्ट करें, बाद में अपना फर्स्ट नेम, मिडिल नेम और लास्ट नेम लिखें। नीचे कॉन्टैक्ट डिटेल में अपना एड्रेस लिखें, जिसमें अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम लिखें, नीचे सिटी का नाम लिखें, अपने स्टेट का नाम सिलेक्ट करें और अपना पिन कोड दर्ज करें। नीचे के ऑप्शन में आप अपनी डेट ऑफ बर्थ यानी कि जन्म तिथि सिलेक्ट करें। नीचे अपना जेंडर मेल या फीमेल सिलेक्ट करें। क्वालिफिकेशन के ऑप्शन में आप अंडर ग्रेजुएट है या ग्रेजुएट है या पोस्ट ग्रेजुएट है वह सिलेक्ट करें। नीचे के ऑप्शन में स्पेसिफाई करें कि आप कौन सी कैटेगरी के साथ पास है। फिर अपना रेगुलर ईमेल दर्ज करें। नीचे एसटीडी कोड और फोन नंबर के बॉक्स में लिखना मैंडेटरी नहीं है। मोबाइल नंबर के बॉक्स में आपको अपना रेगुलर नंबर लिखना है। आधार कार्ड नंबर मैंडेटरी नहीं है। अब अपलोड स्कैन फोटोग्राफ में आपको अपनी पासपोर्ट साइज की फोटो अपलोड करनी है। नीचे अपलोड स्कैन सिग्नेचर में अपनी सिग्नेचर अपलोड करनी है। नीचे तीन में से एक कोई भी आईडी प्रूफ आपको सिलेक्ट करना है जो आपके पास अवेलेबल है और उस आईडी का नंबर नीचे लिखना है। एग्जाम्पल के तौर पर आप पान कार्ड सिलेक्ट करते हैं तो पैन कार्ड का नंबर नीचे लिखना है और अपलोड योर आईडी प्रूफ में पान कार्ड की फोटो अपलोड करनी है। आप नीचे देख सकते हैं कि कौन सी फोटो आपको कितनी साइज में अपलोड करनी है वह देख सकते हैं। नीचे एग्जाम डिटेल्स में आपको अपनी लैंग्वेज सेलेक्ट करनी है जिस लैंग्वेज में आप एग्जाम देंगे, जैसे हिंदी, इंग्लिश, गुजराती, कन्नड़, मराठी, आपकी जो भी भाषा है वह सिलेक्ट करनी है। नीचे एग्जाम सेंटर के नेम दिखेंगे जो पूरे इंडिया के सेंटर दिखेंगे, उसमें से आपको जिस भी सेंटर में एग्जाम देनी है वह सिलेक्ट करें, या आप इस तरह सर्च करके भी सेंटर सिलेक्ट कर सकते हैं। नीचे अब आपको जिस सेंटर में एग्जाम देने जाना है वो सभी यहाँ पर दिखेंगे, जिसमें से आप कोई अपना नजदीकी एक सेंटर सिलेक्ट करें।
अब आपको किस तारीख को एग्जाम देनी है वो लिस्ट में से सिलेक्ट करें। साइड में कितने बजे आपको एग्जाम देनी है वो समय सिलेक्ट करें। नीचे स्क्राइब रिक्वायर्ड के चेक बॉक्स में उन्हें टिक लगाना है जो दिव्यांग व्यक्ति है और उन्हें साथ में किसी को ले जाना है जिसके लिए उन्हें पूर्व मंजूरी लेनी होती है। आप दिव्यांग नहीं हो तो उस चेक बॉक्स में टिक न करें। अब आप नीचे डिक्लेरेशन पढ़ सकते हैं। सारे डिक्लेरेशन पढ़ने के बाद एक्सेप्ट पर क्लिक करें। साइड में लिखा हुआ कैप्चा कोड दर्ज करें और नीचे preview and for payment process पर क्लिक करें। प्रीव्यू में आपने जो भी डिटेल भरी है वह देख सकते हैं। अगर कुछ एडिट करना हो तो कर सकते हैं। अगर एप्लीकेशन में डिटेल परफेक्ट है तो आगे पेमेंट करना है वह हमारे CSC के वॉलेट में से कटेगा। कितना कटेगा वह आप देख सकते हैं। 800 प्लस जीएसटी लिखा हुआ है, उतना पैसा हमारे CSC वॉलेट से कटेगा। रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होने के बाद आपको आपके रजिस्टर ईमेल में पेमेंट स्लिप और एडमिट कार्ड भेज दिया जाएगा। तो दोस्तों, इस तरह से हम IIBF पोर्टल में अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।